नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं आपके साथ पूजा। एक बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जम्मू में एक महत्वपूर्ण रैली को संबोधित करते हुए जम्मू कश्मीर की स्थिति और आगामी चुनावों को लेकर अपने विचार साझा किए। उनकी टिप्पणी मुख्य रूप से अनुच्छेद 370 की समाप्ति और आगामी विधानसभा चुनावों पर केंद्रित थी। हम आपको बता दें कि अमित शाह ने स्पष्ट किया कि अनुच्छेद 370 जो जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा प्रदान करता था, अब कभी वापस नहीं आएगा। उन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस पर पैच कांग्रेस पर आरोप लगाया कि वे जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा वापस देने का झूठा वादा कर रहे हैं और लोगों को गुमराह कर रहे हैं। शाह ने जोर देकर कहा कि जो चीज पहले ही समाप्त हो चुकी है उस पर चर्चा करना निराधार है और कांग्रेस तथा नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेताओं से पूछा कि वे जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा कैसे वापस देंगे। रैली की शुरुआत गणेश चतुर्थी के दिन होने को अमित शाह ने संयोग बताया और इसे ऐतिहासिक चुनाव की शुरुआत के रूप में वर्णित किया। हम आपको बता दें कि उन्होंने ये भी कहा कि यह पहला अवसर है जब जम्मू कश्मीर के मतदाता केवल भारतीय संविधान के तहत मतदान करेंगे, न कि किसी अलग संविधान के तहत। उनका ये भी कहना था कि यह देश की स्वतंत्रता के बाद का पहला मौका है जब जम्मू कश्मीर के लोग एक तिरंगे के नीचे अपना वोट डालेंगे और पूरे देश में एक ही प्रधानमंत्री होंगे जिसे पूरे देश के मतदान चुनते हैं। हम आपको बता दें कि शाह ने यह भी कहा कि कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस पर हमला करते हुए कहा कि इन पार्टियों ने कभी भी जम्मू कश्मीर के लोगों को उनके अधिकार नहीं दिए हैं। उन्होंने विशेष रूप से उन दलितों, गुज्जर, बकरवाल और पहाड़ी लोगों के आरक्षण को सुरक्षित रखने का आश्वासन दिया जो इन पार्टियों के अनुसार खतरे में थे। शाह ने कहा कि जब तक शांति की स्थिति नहीं बनती पाकिस्तान से कोई बातचीत नहीं होगी। हम आपको ये भी बता दें कि जम्मू कश्मीर की 90 सदस्यीय विधानसभा के लिए तीन चरणों में मतदान होगा। पहले चरण का मतदान 18 सितंबर को होगा, जबकि अगले चरण की मतदान 25 सितंबर और 1 अक्टूबर को होंगे। मतगणना 8 अक्टूबर को होगी। अमित शाह ने कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के विभाजनकारी एजेंडों को उजागर करने का दावा किया है और लोगों से अनुरोध किया कि वे आतंकवाद और पत्थरबाजी में लिप्त तत्वों को जेल से बाहर न निकलने दें। अमित शाह की रैली ने जम्मू कश्मीर के वर्तमान राजनीतिक परिदृश्य को स्पष्ट किया और आगामी विधानसभा चुनावों की महत्ता पर जोर दिया। उनके भाषण ने अनुच्छेद 370 के अस्थायी हटने की पुष्टि की और कांग्रेस ने नेशनल कॉन्फ्रेंस की नीतियों पर गंभीर आरोप लगाए। हम आपको बता दें कि इसी प्रकार यह रैली जम्मू कश्मीर की राजनीतिक स्थिति और भविष्य की दिशा को लेकर महत्वपूर्ण संदेश देने का एक अवसर बनी। तो जैसा कि इस खबर में आपने सुना कि अमित शाह ने क्या कहा, ऐसे ही तमाम खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए ek news 24। धन्यवाद।